जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लेके आए हैं green chemistry का सेकंड पार्ट, जिसमें हम लोग जानेंगे 12 principles of green chemistry. कोई भी एग्जाम हो, अगर आपका green chemistry का एग्जाम है बच्चों, तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन के बिना वो पेपर, वो एग्जाम अधूरा है। ये आते ही आते हैं और जनरली अपनी कोशिश भी यही रहती है कि जो आपको वीडियोस प्रोवाइड किए जाएं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हो, उसके अंदर चीजों को बहुत छोटे में समराइज किया जाए ताकि आपका जो एग्जाम के अंदर आंसर का प्रेजेंटेशन हो वो इफेक्टिव हो और आपको मैक्सिमम मार्क्स मिले। तो आइए फिर इसी को आगे बढ़ाते हुए हम लोग जानते हैं कि वो कौन से बारह प्रिंसिपल होंगे जो green chemistry को एक्सप्लेन करते हैं। जी वन, प्रिवेंट वेस्ट। बच्चों यहाँ पे हम लोग इन ट्वेल्व प्रिंसिपल्स को कोड करते हैं जी से, ध्यान रखिए जी मीन्स होता है green chemistry, और ये वन टू थ्री इनके नंबर दिखाएंगे। तो पहला जो हमारा प्रिंसिपल है वो है प्रिवेंट वेस्ट। आप तो हेडिंग से ही समझ गए होंगे। Always try to develop such conditions in the process that very less waste generate. Example, production of hydrazine. आप जानते हैं कि किसी भी केमिकल प्रोसेस को पूरा करने के लिए हम लोग एक से ज्यादा कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं और हमको यहां पर यही ध्यान देना है कि हमको उन सारी रिएक्शन कंडीशंस में से कोई ऐसी कंडीशन चूज करनी है, पसंद करनी है जिससे कि उस रिएक्शन में प्रोडक्ट ही बने या ज्यादा से ज्यादा बने, और जो हमारा अनवांटेड प्रोडक्ट है जिसको हम लोग वेस्ट बोलते हैं, भाई जिसकी हमको जरूरत नहीं है वो वेस्ट कहलाता है, क्लियर है, और जिसकी हमको जरूरत होती है वो डिजायरेबल कहलाता है। तो हमारी कंडीशन, हमारी ट्राई ऐसी होनी चाहिए कि उस रिएक्शन में केवल डिजायरेबल प्रोडक्ट ही बने, अनवांटेड या साइड प्रोडक्ट ना बने। क्लियर नहीं हुआ होगा, एग्जाम्पल के साथ क्लियर जरूर करेंगे। तो पहला एग्जाम्पल जो हमने यहाँ पे मेंटेन किया है वो है प्रोडक्शन ऑफ हाइड्राजीन। आप यहाँ पे देख सकते हैं दो रिएक्शन, दोनों रिएक्शन के अंदर जो कॉमन पॉइंट है वो है हमारा अमोनिया गैस। अमोनिया गैस से हम लोग बना रहे हैं हाइड्राजीन। मैंने यहाँ पर P लिखा हुआ है तो P जो है हमारा हाइड्राजीन है। ये दो केमिकल प्रोसेस जो है ये हाइड्राजीन प्रोडक्ट बनाने के लिए है। NaCl, H2O और वाटर, इन दोनों रिएक्शन में आप देख पा रहे हैं ये हमारे वेस्ट हैं, साइड प्रोडक्ट हैं, इनकी जरूरत हमको नहीं है, हमको केवल P चाहिए एज पर green chemistry. तो यहाँ पे हमने पहले रिएक्शन के अंदर सोडियम हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन के अंदर अमोनिया गैस को पास किया, जिससे हमको हाइड्राजीन, NaCl और वाटर मिला। अब हमने क्या किया है, हमको यहाँ पे प्रोडक्ट चाहिए। इस रिएक्शन की एफिशिएंसी काफी कम होती है, पचास परसेंट होती है, क्योंकि इसके अंदर साइड प्रोडक्ट बहुत ज्यादा बन रहे हैं। जितना हाइड्राजीन बनता है उतना ही NaCl भी बनता है। तो यहाँ पे जो हाइड्राजीन की कुल मिला के हम लोग यील्ड देखते हैं, मात्रा देखते हैं रिएक्शन के अंदर, वो काफी कम मिलती है। तो इस पे ध्यान देते हुए और ये ध्यान देते हुए कि यहाँ पे जो NaCl का वेस्ट है ये रिएक्शन में बाद में निकालना पड़ता है, बाहर फेंकना पड़ता है। तो हमको क्या करना है, हमको ये सोचना है कि हमको यहाँ पे इस NaCl का प्रिवेंशन करना है, इसको बनने ही नहीं देना है। अगर ये बनेगा ही नहीं तो निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कचरे को साफ ही नहीं करना पड़ेगा। तो आप थोड़ा सोचिए यहां पर क्या किया गया, NaOCl sodium hypochlorite को रिप्लेस कर दिया गया H2O2, इसको ग्रीन पेरोक्साइड बोलते हैं, पहले वीडियो में आपको बताया भी था। अब H2O2, अब यहां पर H2O2 solution के अंदर अमोनिया गैस को पास करते हैं, जिससे आपको मेन प्रोडक्ट हाइड्राजीन मिलता है और साइड प्रोडक्ट वाटर होता है। बच्चों आप जानते हैं वाटर का रिमूवल बहुत इजी होता है। तो देखिए यहां पे आपका बन गया मेन प्रोडक्ट हाइड्राजीन और आपका अनवांटेड साइड प्रोडक्ट जो वेस्ट था उससे आप बच गए हैं, वो बना ही नहीं है। तो आप ही बताइए इन दोनों में से कौन सी रिएक्शन अच्छी है पहले प्रिंसिपल के लिए। सही कहा आपने कि जो दूसरी रिएक्शन कंडीशन है ये बेस्ट है, क्योंकि इसमें केवल हाइड्राजीन हमारा मेन प्रोडक्ट बनता है, कोई भी वेस्ट नहीं। जी टू एटम इकोनॉमी। आइए बच्चों अब जानते हैं दूसरे प्रिंसिपल के बारे में, जिसको बोलते हैं atom economy. Traditionally, efficiency of a reaction has been measured by calculated percentage yield. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने ब्यूटेनॉल लिया है, ब्यूटेनॉल का रिएक्शन हम लोग करा रहे हैं NaBr और H2SO4 के साथ में। तो आप देखिए कि यहाँ पे ये सिंपल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, मैं यहाँ पे अंडरलाइन कर रहा हूं जिससे आपको क्लियर हो जाए। इस रिएक्शन में हमारा अल्कोहल जो है वो ब्रोमोब्यूटेन में कन्वर्ट हो जाता है, ब्रोमो डेरिवेटिव में कन्वर्ट हो जाता है। अब आप देखिए कि यहाँ पे मेन प्रोडक्ट क्या है, तो मैं इसके नीचे पी जरूर लिखूंगा ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये हमारा मेन प्रोडक्ट है, लेकिन इस रिएक्शन के अंदर तीन प्रोडक्ट बनते हैं जिसमें एक मेन होता है और दो साइड प्रोडक्ट होते हैं, और आप जानते हैं कि साइड प्रोडक्ट को हम लोग वेस्ट बोलते हैं। तो अगर इस रिएक्शन की कोई साइंटिस्ट परसेंटेज यील्ड निकालता है तो मजे की बात यह है कि परसेंटेज यील्ड यहां पे 100% आती है। क्या क्लियर है? 100% यील्ड आती है इस रिएक्शन के अंदर। लेकिन अगर हम लोग green chemistry से जाते हैं तो परसेंटेज एटम इकोनॉमी जो आती है वो 50% होती है, 50% होती है। यानी कि जो आपको फायदा होना चाहिए था 100% का, वो एटम इकोनॉमी टर्म में होना चाहिए, वो 50% ही हुआ है। यानी कि ये रिएक्शन से आपको फायदा नहीं हो रहा है बल्कि नुकसान हो रहा है। ऐसा बोलती है green chemistry कि एक अच्छी रिएक्शन, एक अच्छी कंडीशन वो होती है जहां पे रिएक्शन की परसेंटेज इकोनॉमी अधिक से अधिक या 100% हो। अब यहां पे कुछ लोगों को डाउट आ सकता है कि सर परसेंटेज एटम इकोनॉमी क्या होती है, तो चिंता ना करें, आइए देखते हैं। Atom economy clears that how many reactant atoms or molecules are converting into products.
किसी भी रिएक्शन के अंदर एटम इकोनॉमी को देख के आप पहचान सकते हैं कि उस रिएक्शन के अंदर रिएक्टेंट्स के कितने एटम जो हैं वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं। आप देखिए यहाँ पे carbon, hydrogen, oxygen, B R, H, sulphur, इतने सारे एटम हैं और ये सारे एटम कंबाइन होके हमारा ब्रोमो डेरिवेटिव यानी मेन प्रोडक्ट डिजायरेबल कंपाउंड बना रहे हैं। लेकिन इस यहाँ पर प्रोडक्ट की जो इकोनॉमी है, जो कन्वर्जन है रिएक्टेंट का मॉलिक्यूल्स का, वो केवल 50% है। ये पचास फिफ्टी परसेंट ही आपस में कंबाइन होते हैं, जिससे हमारा बनता है मेन प्रोडक्ट ब्रोमो डेरिवेटिव। तो आप बताइए कि 50% कहां चले गए? वेस्ट में। तो क्या ये रिएक्शन एटम के हिसाब से आपके लिए फायदेमंद है? तो जवाब है नहीं, क्योंकि इसकी परसेंटेज एटम इकोनॉमी कम है, आधी है, जो अबाउट 100% होनी चाहिए। So such synthetic strategies should be adopted by which whole of the atoms of the reactant should convert into products. तो यहाँ पे green chemistry एटम इकोनॉमी में यही कहती है कि अपनी रिएक्शन के लिए ऐसी कंडीशन चूज कीजिए, ऐसे तरीके उस रिएक्शन में लगाइए जिससे सारे के सारे रिएक्टेंट के जो एटम हैं वो आपस में कंबाइन होके आपको प्रोडक्ट ही प्रोडक्ट दें। क्या ये क्लियर है आपको? और जब सारे रिएक्टेंट एटम आपस में कंबाइन होकर आपको प्रोडक्ट देंगे तो वो कहलाएगी आपकी higher percentage atom economy of the reaction, यानी कि रिएक्शन की एटम इकोनॉमी बढ़ जाएगी जब सारे रिएक्टेंट एटम आपको प्रोडक्ट दे पाएंगे। लेस हैजर्डस केमिकल सिंथेसिस। तो आइए बच्चों अब हम लोग तीसरे प्रिंसिपल की बात करते हैं। Wherever practicable, synthetic method should be designed to use and generate substances that possesses little or no toxicity to human beings and the environment. तीसरा प्रिंसिपल ये कहता है कि बच्चों जहां तक संभव हो सके अपनी रिएक्शन के अंदर ऐसे कंपाउंड, ऐसे प्रोडक्ट जनरेट कीजिए जिनके अंदर टॉक्सिसिटी या तो ना हो, बिल्कुल जीरो हो, या फिर हो तो बहुत कम से कम हो। अब बच्चों जब हमारे कंपाउंड में टॉक्सिसिटी या तो होगी ही नहीं या बहुत बहुत कम होगी, तो उससे जो ह्यूमन बींग्स होंगे, इंसान होंगे, और जो उनका एनवायरमेंट होगा उसको नुकसान कम से कम हो पाएगा। ऐसा कहती है green chemistry का third principle. G four, designing safer chemicals. Chemical products should be designed to affect their desired function while minimizing their toxicity. आपको अपनी रिएक्शन के अंदर, अपने प्रोसेस के अंदर ऐसे मॉलिक्यूल को डिजाइन करना है। समझिए आप, यहाँ पे कंडीशन की बात नहीं हो रही, यहाँ पे आपके मॉलिक्यूल्स की बात हो रही है कि जो आप कंपाउंड प्रोडक्ट बनाना चाह रहे हैं, आप समझ नहीं पा रहे होंगे, मैं आपको एग्जांपल से क्लियर करता हूं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एसिटिनिलाइड और पैरासिटामोल दो स्ट्रक्चर आपके सामने दिए हुए हैं। ध्यान से देखिए, एसिटिनिलाइड और पैरासिटामोल में केवल OH ग्रुप का फर्क है जो NHCOCH3 के पैरा पोजीशन पे लगा है। क्या ये आपको क्लियर है?
बच्चों ये कहानी है लगभग 100 साल पुरानी। 100 साल पहले हमारे यहाँ के जो साइंटिस्ट थे, मेडिकोस थे, वो दर्द को मिटाने के लिए वो एसिटानिलाइड यूज किया करते थे। लेकिन बाद में ये पाया गया कि एसिटानिलाइड जो है ये दर्द तो कम करता है लेकिन बॉडी के अंदर जहरीलापन यानी टॉक्सिसिटी बढ़ा देता है। तो इस बात पर ध्यान करते हुए उन्होंने उनके दिमाग में दो बात थी कि हमारा जो मेन फंक्शन है वो है दर्द को दूर करना, बुखार को दूर करना। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, यहाँ पे एसिटानिलाइड के पैरा पोजीशन पे OH ग्रुप को डिजाइन किया। तो डिजाइन करने से जो हमारा एसिटानिलाइड की टॉक्सिसिटी थी वो बिल्कुल खत्म हो गई और ये नया मॉलिक्यूल पैरासीटामोल के नाम से आज भी दुनिया में सबसे ज्यादा यूज होने वाली दवाइयों में से एक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने यहाँ पे अपने मॉलिक्यूल पे डिजाइन किया, प्रोडक्ट पे डिजाइन किया, जिससे उसकी कार्यकुशलता या एफिकेसी बढ़ जाए और जहरीलापन कम हो जाए। G five safer solvents and auxiliaries. बच्चों सोलवेंट तो आप जानते ही हैं, वो, अ, लिक्विड्स जिनमें हम लोग अपने रिएक्टेंट्स को घोलते हैं, और ऑक्सिलरीज जो होते हैं बच्चों यहाँ पे सोलवेंट और जो हमारे एक्सट्रैक्टिंग रिएजेंट्स होते हैं उनको एक साथ कंबाइन करके बोलते हैं। परेशान मत होइए, मैं आपको क्लियर करा के ही भेजूंगा। Use of solvents and separating agents should be avoided in reactions, but if they are used, they should be non-toxic substances. Green chemistry का पांचवा प्रिंसिपल ये कहता है कि आपको किसी भी रिएक्शन के अंदर सॉल्वेंट या फिर सेपरेटिंग एजेंट का यूज नहीं करना है, इनसे बचना है। और अगर करना भी पड़ जाए तो वहां पर ये सॉल्वेंट और जो सेपरेटिंग एजेंट्स हैं तो वह नॉन टॉक्सिक यानी कि जहरीला नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब वो जहरीला होगा तो जो भी उस रिएक्शन पे काम कर रहा है, जो भी एनवायरमेंट उसके आसपास का है, उसमें वो जहरीलापन फैल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं वाटर, आइसोप्रोपेनॉल, साइरीन एटसेट्रा। बच्चों ये हमारे ग्रीन सॉल्वेंट्स में आते हैं। तो green chemistry कहती है कि भाई पहले तो सॉल्वेंट यूज ही ना करें, और अगर करना पड़े तो ऐसा करें जो जहरीला ना हो। आप जानते हैं पानी, आइसोप्रोपेनॉल, साइरीन जो होते हैं ये हमारे ग्रीन सॉल्वेंट्स कहलाते हैं। एग्जाम में पूछता है वो, ध्यान रखिएगा। G6 energy efficiency. It includes minimization of energy loss like mechanical friction, unwanted heating, fluid drag. Example, reaction can be conducted at room temperature and pressure etcetera. बच्चों जो हमारा छठा प्रिंसिपल होता है ये हमारा एनर्जी एफिशिएंसी का वाला होता है, जिसमें इस बात पे जोर दिया जाता है कि आप कोशिश करें कि आपकी रिएक्शन के अंदर एनर्जी लॉस यानी ऊर्जा की कमी नहीं होनी चाहिए, ऊर्जा को बचाना है, ऊर्जा को व्यय या नष्ट नहीं करना है। कई बार रिएक्शन के अंदर मैकेनिकल फ्रिक्शन होता है या फिर वहां पे अनवांटेड हीटिंग होती है या फ्लूइड ड्रैग हो जाता है, तो उससे वहां पर जो आपने रिएक्शन के अंदर एनर्जी लगाई है वो एनर्जी तो आपकी अलग-अलग जगह वेस्ट हो रही है। तो आपको कोशिश करना है कि कोई भी ऐसी कंडीशन ना हो जिससे आपके रिएक्शन के अंदर एनर्जी लॉस ना हो। एनर्जी लॉस नहीं होगी तो रिएक्शन की एफिशिएंसी ज्यादा होगी और वहां पे प्रोडक्ट जल्दी बनेगा। एग्जाम्पल देखिए, अगर कोई रिएक्शन हाई टेम्परेचर पे हो रही है तो आप कोशिश कीजिए कि उस रिएक्शन का टेम्परेचर कम हो जाए, और ऐसा करने के लिए आप उस रिएक्शन को रूम टेम्परेचर पे कर सकते हैं प्रेशर लगाने के बाद। ऐसी बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, बहुत सारी प्रैक्टिस या तरीके बन सकते हैं जिससे आप एनर्जी को बचा सकें। G seven, use of renewable feedstocks. बच्चों फीड स्टॉक का मतलब होता है raw material. Starting material for a chemical reaction should be renewable resources. बच्चों आपको ध्यान रखना है कि अपनी रिएक्शन के अंदर जो आप रिएक्टेंट यूज कर रहे हैं, कच्चा माल जो यूज कर रहे हैं जिससे आपको प्रोडक्ट बनाना है, वो आपका जो रिएक्टेंट्स हैं वो ऐसे होने चाहिए जो आप रिन्यूएबल रिसोर्स से ले सकें, यानी कि आपको नेचर से मिल जाए, तो बार-बार आपको इजीली मिलता रहे, आपको उसके लिए वेट ना करना पड़े, क्योंकि आप जानते हैं जो भी आप नेचर से लेंगे वो आपको बार-बार मिलेगा और वो प्योर होगा, टॉक्सिक नहीं होगा। जैसे एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं, यहाँ पे हमने दो एग्जाम्पल लिए। नाइलॉन को बनाने के लिए हम लोग बेंजीन यूज करते हैं, बेंजीन डेरिवेटिव यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर कितना अच्छा होगा कि आप नाइलॉन बनाने के लिए बेंजीन यूज ना करके ग्लूकोज यूज करें। और आप जानते हैं किसी भी प्लांट से आपको जो वहां पर फ्रूट मिलता है, फ्रूट से फाइनली आपको ग्लूकोज इजीली और बार-बार मिलता रहेगा। तो नाइलॉन बनाने के लिए आजकल ग्लूकोज पे जोर डाला जा रहा है, क्योंकि ग्लूकोज वहां पे रिन्यूएबल रॉ मटेरियल की तरह यूज होता है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, बायोडीजल फ्रॉम क्रॉप्स। बच्चों आप जानते हैं कि पेट्रोल का ये सब्स्टिट्यूट है बायोडीजल, नाम से ही चल रहा पता, बायोलॉजी, बायो वर्ड जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे बायोडीजल बनाने के लिए अगर केमिकल यूज ना करके आप उसको किसी फ्रूट के ऑयल से बनाएं या फिर जूस से बनाएं, तो ये प्रोसेस, ये प्रैक्टिस कहलाती है use of renewable feedstock, यानी कच्चा माल जो है वो आपको नेचर से लेना है, क्रॉप से लेना है। G eight, reducing derivative. Unnecessary derivatization should be minimized in a reaction or process to avoid consumption of reagents that reduces efficiency of the reaction. आठवां प्रिंसिपल इस बात पे जोर देता है कि आपकी रिएक्शन के अंदर एक ही प्रोडक्ट बने, एक ही डेरिवेटिव बने, कहीं ऐसा ना हो कि उस रिएक्शन में आपका दूसरा डेरिवेटिव बन जाए। अगर किसी रिएक्शन के अंदर एक कंपाउंड के अलावा, मेन प्रोडक्ट के अलावा दूसरा डेरिवेटिव भी बन जाता है तो दूसरा डेरिवेटिव बनने से उस रिएक्शन की एफिशिएंसी या कार्यदक्षता कम हो जाती है और रिएजेंट जो आपने रिएक्टेंट्स लिए हैं वो रिएजेंट केमिकल्स भी ज्यादा यूज होते हैं और कुल मिला के आपके रिएक्शन की एफिशिएंसी कम हो जाती है। क्लियर नहीं हुआ है, एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। Example, protection, deprotection of functional group, selection of regio selective reaction. ये कुछ तरीके हैं जो हमारे आठवें प्रिंसिपल में पूरा करने में हेल्प करते हैं। बच्चों आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास ये डाईओल है, इस कंपाउंड के अंदर बच्चों दो OH ग्रुप लगे हैं, डाईओल है और डाईओल से हमको ये कंपाउंड बनाना है। फोकस कीजिएगा, डिजायर्ड कंपाउंड ये है। इस प्रोडक्ट को के अंदर आप देख सकते हैं कि एक OH ग्रुप रहना चाहिए और जो दूसरा OH ग्रुप है वो कीटोनिक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाना चाहिए। तो आइए देखते हैं कैसे इसको बना सकते हैं। बच्चों इसके लिए सिंपल जो मेथड होता है वो होता है ऑक्सीडेशन। अगर आप किसी भी एल्कोहल का ऑक्सीडेशन करेंगे तो वो कार्बोनिल कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाता है। पर ये क्या, ये कैसे हो गया? आप ध्यान से देखिए कि यहाँ पे जो ऑक्सीडेशन करने के बाद जो आपने पहला मेथड यूज किया ऑक्सीडेशन का, उसमें दोनों OH ग्रुप, जी हाँ दोनों OH ग्रुप ऑक्सीडाइज हो गए हैं, लेकिन हमको तो एक चाहिए था, दूसरा नहीं। तो मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या ये कंपाउंड डिजायर्ड है, क्या ये रिएक्शन हमारे काम की है? तो जवाब तुरंत मिल गया होगा, आप सही कह रहे हैं, ये रिएक्शन हमारे किसी काम की नहीं है, क्योंकि इससे डिजायर्ड नहीं बना है, बल्कि इस प्रोडक्ट का डेरिवेटिव बन गया है, ये इसका डेरिवेटिव है बच्चों। तो ये हमारे काम का नहीं है, क्योंकि डेरिवेटिव बनने से हमारा जो मोटिव है, जो हमारा उद्देश्य है, वो तो पूरा होता ही नहीं है। तो आपको ये रिएक्शन अगर चुनते हैं तो ये गलत है, क्योंकि इसमें ये कंपाउंड तो बनेगा ही बनेगा, लेकिन इससे ज्यादा इसका डेरिवेटिव बनेगा, तो हमको ये रिएक्शन यूज नहीं करना है। इसके लिए बच्चों हमने दूसरा मेथड लिया है, दूसरा तरीका लिया है। तो दूसरे तरीके में हमने क्या किया है कि देखिए यहाँ पे दो OH में से एक OH ग्रुप को ब्लॉक कर दिया है, बंद कर दिया है। अब ये रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा, भाग नहीं ले पाएगा, केवल ये वाला OH ग्रुप हमारा एक्टिव है, ये इनएक्टिव बन गया है। और ऐसा हमने किया है प्रोटेक्शन ऑफ फंक्शनल ग्रुप के द्वारा। यहाँ पे फिर हमने इस कंपाउंड का ऑक्सीडेशन किया, तो ऑक्सीडेशन करने पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रिएक्शन होगा, यहाँ पे रिएक्शन नहीं हुआ है क्योंकि ये प्रोटेक्ट हो चुका है, ब्लॉक हो चुका है, इनएक्टिव हो चुका है, पर ये एक्टिव है आपका। अब देखिए जो एक्टिव था वो तो रिएक्शन के अंदर भाग लेगा और कीटोनिक ग्रुप में ऑक्सीडाइज जाएगा, लेकिन ये वाला ग्रुप जो इनएक्टिव था, ब्लॉक था, ये ऐसा का ऐसा ही पड़ा रहेगा। उसके बाद हम लोग यूज करते हैं डी protection of functional group. यहाँ पे बच्चों हमने जो यहाँ पे ब्लॉक किया हुआ, ये जो ब्लॉकिंग किया हुआ था, इस ग्रुप को हम लोग यहाँ से रिमूव कर देते हैं और देखिए आपको क्या मिलेगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डी प्रोटेक्शन करने से ये वाला हमारा ग्रुप जो है वापस OH ग्रुप में कन्वर्ट हो गया है। अब मैं आपसे पूछता हूं कि बताइए आपके पास पहली रिएक्शन में से और दूसरी रिएक्शन में से कौन सी रिएक्शन ज्यादा इजीली green chemistry की कंसेप्ट को पूरा कर रही है, जहां पे आपका केवल एक ही सिंगल डिजायर्ड प्रोडक्ट बन रहा है, दूसरा कोई डेरिवेटिव नहीं। आपने देखा था पहले रिएक्शन में डेरिवेटिव बना था तो रिएक्शन बेकार थी, लेकिन दूसरी तरीके से प्रोटेक्शन और डी प्रोटेक्शन से आपने केवल डिजायर्ड प्रोडक्ट ही बनाया है। तो बच्चों ये वाले जो रिएक्शन है ये ओके है और ये हमारे green chemistry की जो प्रिंसिपल्स हैं उसको पूरा करने में हेल्प करती है। Nine, Catalysis. Catalyst speed up reaction rate by lowering activation energy. Example synthetic reagents, organometallics, etc. बच्चों आप जानते हैं कि जो भी दुनिया का डेवलपमेंट है वो इंडस्ट्री पे डिपेंड करता है और इंडस्ट्री इस बात पे डिपेंड करती है कि चीजें कितनी सस्ती और जल्दी बनती हैं। तो वहां पर अगर आप किसी रिएक्शन के अंदर, प्रोसेस के अंदर उत्प्रेरक या कैटलिस्ट यूज करते हैं तो वो उस रिएक्शन में यूज होने वाली एक्टिवेशन यानी कि सक्रिय ऊर्जा को कम कर देती है, जिससे रिएक्शन का रेट कई गुना बढ़ जाता है और रिएक्शन जल्दी पूरा हो जाती है। क्या ये आपको क्लियर है? कुछ सिंथेटिक रिएजेंट और ऑर्गेनोमेटेलिक यूज करके आप अपनी रिएक्शन का रेट बढ़ा सकते हैं। G ten, Design for degradation. The end product should be designed in such a way that they must undergo degradation at their disposal. Example, insecticide, DDT, plastic, etc. Green chemistry का दसवां प्रिंसिपल बच्चों इस बात पे जोर देता है कि आपकी रिएक्शन के अंदर जो बनने वाले कंपाउंड या प्रोडक्ट हैं वो डिग्रेडेबल होने चाहिए। अगर उनमें से किसी कंपाउंड को आप नेचर में डाल देते हैं या नेचर में छोड़ देते हैं तो कुछ टाइम के बाद वो अपने आप नष्ट हो जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो नेचर में पड़ा रहे लंबे टाइम तक और जब वो नेचर में रहेगा तो वो वहां पर टॉक्सिसिटी फैलाएगा ही फैलाएगा। एग्जाम्पल देखिएगा, इंसेक्टिसाइड डीडीटी जो है वो बैन हो चुका है, ये बहुत ज्यादा टॉक्सिक होता है। अगर हम लोग बात करें डीडीटी जो होता है हम लोग कीड़े को मारने के लिए सब्जियों में, फसलों में डालते हैं, लेकिन ये जमीन के अंदर भी चला जाता है और ये वहां पे सालों साल मिट्टी के अंदर पड़ा रहता है, डिग्रेड नहीं हो पाता है। तो बच्चों बताइए, जो हमने डीडीटी यूज किया या बनाया या जिसको हमने नेचर में छोड़ा, क्या वो नेचर के लिए सही है? नहीं है, क्योंकि वो डिग्रेडेबल नहीं है। केमिस्ट्री का दसवां प्रिंसिपल यही कहता है कि भाई आप जो भी बनाएं और जो नेचर में छोड़ें वो ऐसा हो जो डिग्रेडेबल हो।
One, real time analysis for pollution prevention. Monitoring in process should be done to avoid generation of hazardous materials in chemical formulation. Example, process analysis can detect by change in temperature, pH etcetera. Green chemistry का ग्यारहवां पॉइंट इस बात पे जोर देता है कि जो आप केमिकल प्रोसेस यूज कर रहे हैं उसमें आपका मॉनिटरिंग करना जरूरी है। उसमें आप इस चीज का ध्यान रखेंगे कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपकी रिएक्शन के अंदर कोई हैजर्डस केमिकल बन जाता हो, भले ही आपने ना बनाया हो, लेकिन जब आप उसको कुछ टाइम देते हैं तो उस कुछ टाइम के बाद उसमें हैजर्डस केमिकल या हानिकारक पदार्थ बन जाता हो। उदाहरण के लिए आप अपने रिएक्शन के अंदर टेम्परेचर चेंज करके या फिर पीएच चेंज करके, रिएक्शन जारी है आपकी, आपकी रिएक्शन सेट है, उसमें कोई टॉक्सिक सब्सटेंस नहीं बनता, कोई हैजर्डस केमिकल नहीं बनता, लेकिन फिर भी आप उस रिएक्शन को फिजिबल बनाने के लिए और ग्रीन बनाने के लिए आप उसमें टेम्परेचर चेंज करके देख सकते हैं और पीएच चेंज करके देख सकते हैं कि कहीं टेम्परेचर या पीएच का चेंज करने से रिएक्शन में कोई हैजर्डस चेंज तो नहीं आ जाता। G twelve, accident prevention. Choice of substance and their states used in a chemical process should remove the potential of accidents including releases, explosion and fires. Example, replacement of CFCs by CO2 gas in synthesis of polystyrene sheets etc. पहली वीडियो में आपको बताया था कि जो पॉलीस्टायरीन होता है बच्चों, पॉलीस्टायरीन की सीट बनाने के लिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को वहां पे यूज किया जाता था। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स टॉक्सिक होते हैं, एनवायरमेंट को डैमेज करते हैं और एक्सप्लोसिव भी होते हैं। तो अगर किसी वजह से ये बाहर आ जाते थे तो वहां पे आग लगने के या धमाका होने के चांस बढ़ जाते थे, या फिर अगर थोड़ी मात्रा में भी बाहर निकल रहा है तो जो साइंटिस्ट या जो वर्कर इस पे काम कर रहा है उसकी बॉडी के अंदर ये बहुत ज्यादा टॉक्सिसिटी फैलाने वाला होता है, ये बॉडी को डैमेज करता है और अगर किसी वजह से ये बाहर भी निकल जाए फाइनली तो ये ओजोन लेयर में होल करने वाला होता है। तो आप ही बताइए, किसी केमिकल रिएक्शन में अगर कोई ऐसा जानलेवा टॉक्सिक हैजर्डस केमिकल आप यूज कर रहे हैं कि जैसा कि हमारा क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है, तो green chemistry कहती है कि भाई ये एक्सीडेंट करने वाला है, आप इसको हटाइए वहां से और इसकी जगह कोई ऐसा केमिकल यूज कीजिए जिससे आपकी रिएक्शन तो हो जाए लेकिन एक्सीडेंट ना हो। इसी के लिए वहां पर पॉलीस्टायरीन की सीट बनाने के लिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन को बंद कर दिया गया है, डव कंपनी ने पहली वीडियो में बताया था, और वहां पे CO2 gas को पास करते हैं और आपका CO2 gas आप जानते हैं कि वो टॉक्सिक या हैजर्ड नहीं है, एक्सीडेंट कॉज नहीं करती है। तो बच्चों आज हमने जाना green chemistry के वो बारह प्रिंसिपल, वो बारह प्रैक्टिस को जिनको यूज करके हम लोग अपने आप को और अपनी सोसाइटी को सेफ रख सकते हैं, हेल्दी रख सकते हैं। और आजकल हर एक देश में green chemistry पर ही जोर दिया जा रहा है और ये समझाने के लिए ही आपके कोर्स में इसको शामिल किया गया है।
तो होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा। बच्चों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं तो हम आपके लिए ऐसे ही और अच्छे बेहतर वीडियो लाते रहते हैं।